नमस्कार वंडड़ी कश्यात सर्व आई होप सर्व मझे तस असनार आनि त्यास पर त्यास पर सोब तुम्हें अभ्यास्पन करता हूँ इंडिया के मोस्ट एमेजिंग प्लैट्फॉर्म यानि की फिजिक्स वाला पर तो बच्चा लोग हमने जो है कौन सा लेक्चर स्टार् सब्सक्र यह बहुत है बहुत बैसिक विज इह सब सब चीज थे नेया अब उसका नेक्स्ट पार जो है वह हम आज देखने वाले ठीक है बहुत इजी सा है लेकिन बहुत helpful भी आपके लिए और वो क्या होने वाला कैसे होने वाला वह सारी की सारी चीज़ देख लिए और हाँ आज हम क्लास में perform करेंगे practical समझ रहे हो प्रैक्टिकल परफॉर्म करके आज पढ़ेंगे ठीके बच्चा लोग तो भाई ज्यादा टेशन ना लेना है ज्यादा चिन्टा नहीं करनी है जल्दी से इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और फिनिश कर देते यार बहुत इजी से जप्टर तो ज्यादा टाइम क्यों ही लेना इसको ज् टार्च आए आज आपन भगनारावट डिजास्टर मैनेजमेंट बदल कश्बधल बगना रओं आध्क बनां आधस आज आ आपन बहुत नावाट डिजास्टर मैनेजमेंट स्यान थैस्टर नहीं थैस Jord करनी लोगों की हम किस तरह से बच सकते हम किस तरह से लोग तो चलो भाई शुरुवात करते हैं आज का मतलब आज का जो है सेशन को सुरुवात करते हैं तो भाई लोग आप लोगों ने बहुत बार ये चीज़े देखी होगी देखी है जैसे कि अर्थक्वेक भुकम पा जाता है जमीन हाल आए लागते धर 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 अनिमक सरवजा सरवजों इंफ्रस्ट्रक्चर आए पूर्ण जमी नीचा खाली आपने बहुत बार ये भी देखा होगा उसके बाद अभी अभी कुछ सालों पहले आपने कोलापुर में एक बाल आई थी इस तरह से कुछ तो भी आपने ये भी देखी होगी सही बात है उस तरह से आपने बहुत बड़ो बहुत बहुत बड़े तुफान ऐसे आते होगे दिखो उसके बाद आपने कही बार ऐसे बाम को फोड़ते हुए भी देखा होगा ठीक है बाम को ऐसे हुए देखो यह क्या है यहाँ पर यहाँ पर बाम फूट और बहुत निकली जो कि क्या करते पूरा डिस्ट्रक्ट कर देते हैं उसके बाद आपने बहुत बार ऐसे वार के फोटो भी देखे होगे वार की वीडियो भी देखे उसके साथ आपने यह फ्रायाइट मतलब क्या होता इसको दंगल भी आपने बहुत बार देखे तो यह सारी जीजेंश मैंने क्यों दिखाई आपको क्यूकि इनको कहा जाता है डिजास्टर ईपने वर्ड तो सुनाओगा डिजाष्टर लेकिन डिजास्टर वर्ट का मीनिंग क्या होता है मैं आज आपको बताने वाला हूत कोई समस्या बिलकोल नहीं होगी ठीक है इतनी बाद समझ गया तो कुछ कुछ जो डिजास्थर है भाई तो वह कैसे है कुछ कुछ जो है वह नाच्ट रल्डिजास्थर मतलब नेचर खुद लेकिन कुछ-कुछ जो डिजास्थर है कुछ-कुछ जो डिजास्थर है जैसे कि आपको यह नीचे देख रहे हैं यह क्या है यह हमारे करते जाते तो उसी को कहते है डिजास्थर यह हो गया हमाना मैनमेट डिजास्थर और आपको ऊपर जो दिख रहा है वह हमारे वह कौन से हमारे नैच्रल डिजास्थर डिजास्थर के डो टाइप है एक मैनमेट एक नैच्रल इतनी बास सबको क्लियर है सबको मैं तो चाहता कि सबको यह बात क्लियर हो जाया आराम से ठीक है इतनी बाद सब्सक्राइब तर आता अपन बहुत एक्चुली डिजास्टर मन्जे काई आता है आपन यह जामादे भगना रुप सब्सक्राइब डिजास्टर की डेफिनेशन दी है मैंने देखो आप देखो को पर वर्डस देखो भाई बाई मीडे घरेशन और यहांप एक वर्ड़ डेको 20 सट डर्ण फीपरीन अवह सड़नbayेर का अभी पता है कि क्या होने वाला है आरth यूवेक आने वाला है तो अर्टक्वेक पहले बताके मैसे फंसान मैं जहूँ दो मैने बाद 20 को आने वाला हूँ तो त्यारी करके रखले एसा होता गया यह फिर फ्लड बोलता है कि देख भाई मैं पंधरा दिन बात इतना भर्सूंगा इतना अबरसूंगा इतना वर्षम स्थ पूरा फ्लर्ड आ जाएगा ऐसे पहले होतायं कभी नहीं होता ये सब्र Springs हो जाता है जिसको हम जो है इनसान प्रेडिक्टों कर पाते हैं लेकिन उतने time भी नहीं मतलब हुमें पता नहीं होता कि होने ही वाला है ठीक है ये सड़र सब्सक्राइब बहुत लोग जमीन के अंदर धस गये बहुत लोग जो है क्या हो गहां पर ऐसे बिल्दिंग की बील्दिंग किर के the huge loss of life मतलब बहुत सारे जाने हम गवारे उसी के साथ प्रॉपर्टी का भी लॉस हो रहा है तो देखो यहाँ पर प्रॉपर्टी का लॉस हो रहा है करना पूरी की पूरी डिल्डिंग से खतम हो गये हैं यहाँ पर पूरा पूरा गाव डुपग गया ठीक है यहाँ पर क्या होगा यह जहां पर जर्वार वहां इंधर आख…. यहां पर दुकान फुकां सब धन्दा बंदा सब तोड़ा जाता है लोगों का तो इसमें भी कहा हो सोग इडिजास्टर वन जे का है अशा इवेंट जो की एकदम quickly होना सटनिवेंड बराबर है आनि ट्यास्ट आपता वर्ट आ सबसे आपन नुक्सान होना It is called as a disaster and the sudden events that lead to huge loss of life and property is called as a disaster तो भाई जो disaster धो दो टाइब की होते है दो टाइब की डिजास्थ होते है एक उता है natural disaster और दूसरा होता है manmade disaster एक होता है natural और दूसरा होता है manmade आता नाथ नेचरोल मंजे का है जो नेचर निया आपले हापून करूंग इतला है for example earthquake volcano eruption tsunami landslide landslide मतलब ऐसे पूरा का पूरा उससे के साथ hot and cold waves ठंडवारे उष्णवारे यह तक बरबर आता उनाड़ा उष्णवारे यह वड़ा बेकारा कि लोगां चाहिए जीवा चाल ले पटावर बोलबर तैस्टोब तका है स्नोफ फाल सबवनल भाई यह सब यह इए हुए और धेख लेना आप यहाँ एहाँ पर कौनसी मेटिऊट्र अगीर सजाना संसपोर्द साइक्लों आओ जाना बराबर यह सारी ने खुद तयार होता है बराबर नेचर में यह Lee आ जाते हैं जिसके वज़े से क्या हो जाता है डिजास्टर हो जाता है और वही हमार अगर मैनमेट की बात करें मैनमेट मतलब कैसा होता है एक होता है अन्नोन और दूसरा होता है इंटेंशनल अब इंटेंशनल देखो कैसे होता है जुसमें वार फायर किसी को मतलब कहीं पर इसकойти आने वाङा आधेंशनल था इन्टेंशनल था वार करा देना पहले इसे पता था कि कॉंस्क्वेंसti क्या होने वाली है इसके फेसा ग़्पा था बहुत बाइस था Penguin वह बहुत चोटे होगे तो तूस टाइम पर और भौपाल में जो है ग्यास लिख हो गई ती किotz बहुत बढ़ी ट्राजीटी दोगी की एक एक केमीकल की फैक्ट्री थी वहाँ से ग्यास लिक हो गए और ग्यास इतनी लिक हो गई कि पूरा भोबल गा मतलब जो शहर ता वो एक एक पर्टिकुलर रेडियस में क्या होगा जो है पॉज़न के वज़े से ग्यास जो है टॉक्सिक ग्यास इनहेल करने के वज़े से मर गए तो यह क्या आपको इतना कुछ याद नहीं रखना इंटेशनल है या अन्नोन है या फिर इतना नहीं रखना आपको याद रखना है नाच्रल और मैनमेट सब के चार-चार एक्जांपल आपको याद रहने है मतलब रहने ही है रही नहीं पड़ेगा आपको करना ही पड़ा गया ठीक है तो देखो भाई हमने सबसे पहले डिजास्टर की डेफिनेशन देख ली क्या पड़े अचरील था एकल बयाएन अचौल था हएक घिजास्टर आपको षाहे कि प्रापर्ट व क्यांज का बेखा के साथ बहुत सारी जाने भी जो है खत्रे में आ जाती है अब इसको हम मैनेज कैसे करें तो उसको हम पढ़ने वाले हैं इस डिजास्टर मैनेजमेंट टॉपिक में अब डिजास्टर मैनेजमेंट का अब डेफिनेशन देख लेते हैं ठीक है यह आपके भूक में नहीं दीगी है मैंने कहीं से उठाई है अब उठाई कहां से वह आपको अगले साल पता चलेगा इस साल बस आप देख लो प्रिवेंशन ओफ डिजास्टर और मेकिंग अर्रेंजमेंट टू फेस इट और एट लिस्ट अचीव अबिलीटी तो फेस इट इस कॉल्ड आज डिजास्टर देखो सबसे पहले क्या कहते हैं प्रिवेंशन ओफ डिजास्टर अब प्रिवेंशन ओफ डिजास्टर मतलब क होगा है कि उस डिजास्टर को होने ही मत दो जैसे वार हो रहा है अब दोनों भी देश क्या है गर्मा घरूमी में आ तो प्रॉपरटि या और उसी के साथ हमारे लाइफ का भी लॉस नहीं होगा ठीके यह कर सकते हैं और making arrangement to face it जैसे अभी हमें हमें पता है कि असाम में बहुत बार फ्लिड आती है तो हम पता है कि उस particular area में बहूत साल जो है बहुत साल ऐसे हर साल फ्लिड अती जाती है Flar a V Southern भरता जाता है भरता जाता तो हम क्या कर लेंगे जैसे एंडिया एरेव की टीम है हमारी पहले से ही वहां पर क्या होगा कि अपने बोट में सब सकते करके वहां पर तयार रहें गे ठीक है इससे क्या होगा अगर फ्लॉड आता भी ये तो आगर हो भी जाये तो कम से कम नुक्सान में हम उसको क्या करें पाए अधर कर पाये इस इस नवात correcting भट दीजास्तर वैनेजमेंट डिजास्तर अधर अधर दीजास्टर मैनेजमेंट तो नटीकिक डिजास्टर मैनेजमेंट तो लोग यहाँ पर फस गए ते इस क्या हो गया अगाडी और यह फस गई थी एक वह ईजर पर पानी बढ़ रहा था तो यह टीम आई इन टीम ने क्या किया इस लोगों यह सो लेडी थी उसको बॉट पे बिटाके लेखे थिर podem को यह पिस तरह को उन्होंने पहले ही इंस्टरक कर दिया कि देख और ऑग लगवाग लगती है तो इस तरह से बुजाना चाहिए यह होता है तो उस तरह से करना चाहिए फ्लड आता है तो आपको उच्छे वाले जगा पर जाना चाहिए यह पहले से क्या कर दीते उनको गाइड कर देते इसके वज़े से क्या होगा कि हमा अगर फ्लड तो आता ही रहे डिजास्टर मैनेजमेंट करने की ओपजेक्टिव क्या है ठीके देखो प्रिवेंशन आप लॉससा एंड डेंजर बरहुबर है अभी मैनेजमेंट क्यों कर रहे वह क्यों कि हम प्रिवेंट करें लौस को लो चाहिए वह लाइफ का हो या फिर प्रॉपर्टी का हो त्याला ब बढ़ा दो मतलब आप हैंडल कर पाऊं सारे चीज़ों को ठीक है यह होगा उसके पाद प्रोवाइडिंग रिलीफ फ्रॉम्ट डिजास्टर मिनिमाइजिंग दा इंटेंसिटी एन एक्सेंट ऑफ हम अभी अभी बताई मैंने क्या होता है क्या करता है काम यह टीम क्या करती ह प्रोवाइडिंग रिलीफ रॉम्ट डिजास्टर बरावर रिजास्टर तो हो गया तो उससे क्या ओलो लोगों को बचाना उनको बाजू में लेके जाना यह सारी चीज़े क्या करते डिजास्टर मैंजमेंट में हो दिए सारे ठीक है मिनिमाइजिंग दा इंटेंसिटी ब अगर होती भी है वह चीज़ तो क्या लोग खुद से पहले प्रिपेर रहो ताकि वह डिजास्टर आ भी जाए तो उसको मुक्का मारके हम भगा दें ठीक है इतनी बात सब्सक्राइब हो इंड़िए एक्षिन इंड़ डिजास्टर सिचुएशन तो यह जो टीम है वह क्णरती है है इंड़िएट एक्षिन करती है उसटर के लोकेशन पर और वहां से जाके rescue का कांव करती है ट्यान अंतर कए assessment of the damage and the intensity of the disaster तो भाई disaster तर जाला ड्यास्टर जाला जाला और त्याथ इंटेंशी टीटी तो कशा मुड़े धाला कशा काया कई देज़ते अमक्चे रिजन होती ते पुनर्वसम लोकान ना जेका डिजास्टर में जो लोकस आपड़ लाया त्यानना ग्यों आपन सांग लाया से फिकानी त्यानला पोचाओ ना इस नथिंग बट रियाबिलिटेशन अब जैसा अर्थक्वेक आ गया समझ लो तो पूरी की पूरी बिल्डिंग क्या होगी नेक्स्ट देखते हैं नेक्स क्या है हमारा फॉस्ट अरे भाई फॉस्ट के बारे में क्या ही बोले आपने कहीं बार बस में ट्रैवल करते करते आपने ये वाला जो है बॉक्स देखा होगा अब उस बॉक्स को ओपन करके देखो क्या उसमें यह सारी चीजे होती है या नह होती है अगर होती है तो बहुत सही नहीं होती है तो भी क्या ही बोले बगवान भरोसे अपन ठीक है तो देखो दमेन अब्जेक्टी ऑफ फॉर्स्ट एड़ इस प्रिवेंशन आफ डेथ बराबरे अगर किसी का मतलब क्या हो गया समझे एक्सिडेंट हो गया तो बहुत ब्ल कर दिया फॉर्स्टेट कर दिया तो उसका क्या होगा ब्लड लॉस नहीं होगा उसका उसके वज़े से क्या होगा ओ इंसान बच सकता है उसको फिर अच्छा वाले हस्पिटल लेके जाओ वहाँ पर उसके ट्रीट्रमेंट करते हो कि प्रिवेंटिंग डिटेरियोरेशन देखे जाके सेव जगा पर पहुचा देना इस नाफिंग बट फॉस्टेट वही है तो आपने कहीं बार यह फॉस्टेट वाली कीट कहीं तो भी देखे होगी चाहे हॉस्पिटल में देखे होगी चाहे स्कूल में देखे होगी चाहे बसेस में देखे होगी चाहे पब्लि ट्राइंग्लाइं अगर वह इंसान इंफेक्टेट अगर हमने मतलब क्या कर दिया ऐसे खुले हाथों से अगर उसका इंफेक्षन है वह हमारे अंदर भी आ सकता है इसलिए हैंड्गोज होना चाहिए एंटीस एक बहुत इंपॉर्टन यहां पर आपको खरच हो जाए तो हो सकता है जमीन में जो बैक्टेरिया थे जो फंगस थे वो आपके शरीट के अंदर इंटर कर सकते इसलिए उसको एंटीस एक फॉर इजांपल डेटल बराबर डेटल यह क्या होता है वो इसको लगाकर आप क्या कर सकते हो उस्टीस को प्राइमरी आप कर सकते हो ठीक है उसका इन्फेक्षिंट सेफ्टी पीहीं होने चाहिए ब्लेड होने चाहिए स्मॉल पींस नीडल बैन्डेट टॉर्च सीजर सर्मामीटर और पेत्रो P की कुछ कुछ बेसिक प्रिंसिपल है जो फॉर्स्ट अट में हम कर सकते हैं बेसिक प्रिंसिपल है जो कि हम फॉर्स eternal करना आना चाहिए ठ्याक्त एग्जामपलग एक्सियाटर ब्रेच ब्लेड़ आध weer से पाखलेटर किसी इंसान को इस वाले पार्ट को हम करेंगे प्रैक्टीकल फिर मैं बस आपको यह इस की इवाल संजह दूगा की को मैं प्रैक्टीकल पर जाएंगैं थीक के पर की मादर gagnर आज का हमारे चाहरे वगा हैं किनिप कर देली के चाहिए चलू से प vigor हो या फिर सास लेने में दिक्कत जाड़ी हो तब हम क्या परफॉर्म करेंगे एरवे तो एरवे में क्या करता हो परसन को लेटा ना होता है बराब ऐसे लिटा कर उसको उसकी जो चीन ऐसे हो दिए समझ लो मैंने मैं लेटा हुआ ऐसे ठीक है तो मेरा नेसल पैसे देखो आप इ सब्सक्राइब आपको जब ब्रीटिंग जो है आगे वाले परसन की वो जो क्या हो जाएगा उसको ब्रीधिंग करने में दिक्कत आ जाए ठीक है इप डविटिम ऐस डीफिकल्टी ब्रीधिंग डिफिकल्टी न मिरीधिंग दैंट इससे और शूट kap expensive language । तो तो ऑपन रहेगा। ये रिव सबस्पहली बात होगी। उसके बाद ब्रीदिंग अगर समझ लो किसी इंसान को ब्रीध ही नहीं कर रहा हूं उसने ब्रीधिंग ही लिख टाप कर दिशने ढसौफ कर देन हार ट करो सु स online के हमें हमें अमें देने हैं देखो इफ दे ब्रीधिंग है स्टॉप दो विक्टिम शूट गीवन आर्टिफेशल वेंटिलेशन बाइ माउठ तु माउठ रिस्क्यूएशन बरबर है तो क्या करना है माउठ टु माउठ जो है अपने को उसको ब्रीधिंग देनी है हवाले लिए उसका माउठ ओपन किया है बस यह सारी चीज़ें हमें क्या करनी है प्रीधिंग में करनी है सही बात है बात है चलो तो अभी देखते हैं जो लास्ट है सी स्टैंड फॉर्ट सर्कूलेशन तो अगर समझ लो किसी परसन की हार्डबीट रुख जाए ऐसा नहीं कि अगर किसी परसन आपके पास है अगर उसके अचानक से हाडबी रुख जाए तो आप यह वाली जो मेठाड यह परफॉर्म कर सकते हैं कैसे करना है आपको जो है सिंपली परसन को लिटाना है ठीक है यह हाथ लेना है इस तरह से यह पांपर यह पांप और इसका जो यह मिड तुप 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 इस तरह से क्या कर जाओ के प्रेस कर जो मैंने आपको करके दिखाया आप बस इसके बाद वो वीडियो मैं लगा दूँगा ठीक है सब्सक्राइब देखो मैंने प्रैक्टिकल करके बता है इप दर विक्टिंग इस अंकॉंशियस देन तुप इसको बोनो डोनो आप आप लेकर उसको ऐसे प्रेस करने हाड ठीक है एक दम भी नहीं नहीं तो उसके चाती तूट जाए उसकी उतरा नहीं करना भाई ठीक है ज्यादा जोश में आके यह मत कर देना इस तो एक्षिन शुट भी रिपीटेट अल्टरेनेटली आफ्टर अफ्टर अब फिप्टीन टाइम स्टीके पंदरा टाइम आपको दो बार फुक मारने और फिर आपको दबाना ठीक है इस इस कॉल्ड आज और यवे इसको क्या कहा जाता है काडियो फुल्मेशन रिइस सीटेशनी स्ट एं इसको हीजगर को यह तो थोड़ा मुझे भी दिक्कट जारी ती इसको फ्रिट्रूनल Bay आ।ट्यो तो चलिए इसको प्रफॉर्म करके देखते हैं हमारे वरान सर्फ ठीक है तो बच्चा लोग हमें बताए एबीसी में फर्स्ट है वो है एरवे उसमें क्या करना तो अगर समझ लो किसी इंसान को ब्रीधिंग करने में दिक्कत जा रिए तो आपको क्या करना उसको तो स्मॉपली ऐसे लट आना उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसकी जो चीन हे उसको ऐसे पगड़के ऊपर के करना है इससे क्या होतय से देखो अब lac ब्रीधिंग का जो है फूर्भ सीुनेतर होगा प्राइब ब्रीधिंग करागे है प्रिपिट कर जाना है 100ड कि जिसमें कुछ क הצ rainbow जो है एइंसान की बेदिंगि रूख जाय तब हमने कई जा था लगता धा LAURA आता है तो था होता है डाल में क्या शर्क्राइशन तो android परिष्ण की बंधो गई तो आपको करना है, आपको सबसे पहले mouth to mouth आपको breathing करना है, ठीक है, RTP shell आपने breathing दी उसको, उसके बात करना है, दो बार ये होर करने के बाद, RTP shell करने के बाद, आपको फिर इस हाथ का ये पाम और ये पाम इस तरह से रख के, आपको ये जो बीच में जो आपको दीखागा, ये क्या है हमारा चेस्ट है, जो मीज में क्या होगा हमारा चेस्ट बूनो, उसको आपको इस तरह से हाथ को रख के उसको देखो, पहले ऐसे जोर से, मतलब इतना भी जोर से नहीं चाहिए कि आगे वाले person के हट्टियां टूट जाया, इसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो क्या होता जाएगा है, इसको रिपीट करने आप लोगो आप लिस्ट फिप्टीन ताइम तर तुम्हीं रिपीट के ला तर एक चांसे साथ कि नहीं हो है, तो परत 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 आपला अपला एक्टिव स्टेट मदे यह उन जाना, तर अश्या प्रकर आप लेला कहा है, याला आपन हाग गेतला तैने तर हाग गेतला हाँ पाम जो एका और एक अशा ठेवला आपन तो आपन त्या पूछ किला, हाड़ी मजे यह वड़ा पन हाड़ी नहीं पर एक ठीक है, नॉर्मल परेशर बन तुम्हीं जाना, अश्या पूछ करूं कि लिए, तुम्हाला रिपीट किस तरह से परफॉम होता है, क्या होता है, वो सारी सारी चीज़े हमने देख लिए, यह तीनों की तीनों, ABC, यानि की, यानि की, एक्सलेटर ब्रेक और कलच नहीं है, बाई, एरवे, ब्रेधिंग और सर्कुलेशन, यह बात आपने धान में रखने है, ठीक है, चलो, अभी उसके बाद जो है, कही कबार क्या हो जाता है, ब्लीडिंग हो जाती है, ठीक है, कही पर अगर ब्लीडिंग हो रही है, तो आपको क्या करना, एक कॉटन का पैड लेना, ठीक है, एंटिसेफ्टिंग, मतलब, वो क्या होगा, वो इन्फेक्टे नहीं है, कही से उटा लिया, म कई को एक प्रस्ट जालाए था टॉठ या एक दिंस्ट न जैसलोगना थसर यह था हमोज दमेद चलाव दो लोट जो शोता है तो अलए ताम मुत अलए प्रेस प्रिसकूरू मुझे खाता है काय होना ब्लड मुत आमजेक लॉट बार्ट था है से था मुझे तो दो ब्लॉट is injured and bleeding through the wound then the wound should be covered with the antiseptic pad देखो किसके किसके साथ करना है antiseptic pad and press pressure applied on it for a five minute with the either thumb or palm ठीके पाच मिनिट के लिए antiseptic pack लेना उसको चिपका कर ऐसे चिपका कर रखना है थम से दबाना है नहीं तो आप साम लेके उसको ऐसे दबा सकते हो ठीके फार फाइव मिनिट इस ग्लीडिंग अगर होती है तो अगर समझ लो किसी इंसान को fracture हो जाता है किसी इंसान को fracture हो जाता है कई पर गिर गया कई पर लग गई किसी ना के ठोक दिया गाड़ी को यह वो साइकल जी रहे है कुछ भी हो गए तो उस टाइम पर क्या करना है आपको उस टाइम पर क्या करना है जो फ्रैक्चर हुआ समझ लो यह महीर सर का हाथ है महीर सर का हाथ सब्सक्राइब या फैसे यह नहीं कि लकड़ी बांदी तो हो गया उसका हाथ ठीक हो गया म्युथ सरका ऐसा नहीं यह प्राइमरे टीटमें आपकी वह ओर ज्यादा ना रहीले और ज्यादा फ्रेक्ट्चर ना इसके लिए तो क्या कर लिया कुछ भी जो रिजिट सब्जेक्टेब ठीक है कोई भी जो थोस हाए थोस वस्तु है ताले इता बांदून द्या वीशे संपला पर एक रोड असे प्रॉपर ताले बांदून ठाख ले हातर आपला अंतर चे ट्रीटमेंट जाले अंदर करता पना अशा प्रकास तुमी ताला एक स्ट्रक् मतलब हिलने नहीं दिना इट कैन वी दन विद्धा है अवैलेवल वूडन रॉट बराबर आजो बाजो में जो कुछ भी पढ़ा है वूडन का मतलब लकडी वकडी उसको लगा दिया क्या है बॉटन्स रूलर्स मतलब आके बाद स्केल वेल होगी तो स्केल भी लगा सकते ह इप देरीज एन इंपेक्ट ऑन देग्ट ऑप डवर्टीब्र कॉलम अगर समझ लो वर्टीब्र कॉलम में यह जो आपको फीट के पीछे जो रॉड दिख रहा है यह घडिया जो दिख रही है उसमें अगर फ्रैक्चर आ जाए या फिर आपका जो लोवर पोर्शन है यह प्राइमरी ट्रीटमेंट आपको क्या करने अगर फ्रैक्चर हो जाता है तो थीकरन र काए बर्न पर्शाब कोरा जारा जासा था ठंडा पने चाघ में वहात आप ठीक है वहाता पने चाधर अचाधी तुमकलिगे फुर्ण अछिप में जाला फ्लेवात जाव घठलन पंद्रा मिन्टा सटी तरी तो पाने आए तो जावरों वहों दिला ठीक है यहवड़ी कोश्ट आप लेला फक्त कर रहा है चे इस विक्टिम हाव बन इंजुरीज इट इस बेनिफिशल टू होल डव इंजुर पार्ट अंडर दे क्लीन एंड कोल फ्लोईंग वाटर फॉर ए पढ़ना की इंपॉर्टन है क्योंकि अगर इनकेस देव ना करोपन तुम चावर काई दर इसी कंडिशन आली कि वा असुंचे आजू बचे जोर को नार कंडिशन ले तुम्हें आले है गोश्टी करता आला बाज़ेज दैट्स वाई यह लनिंग दिस इंडिस चाप्टर भड़ भर है ठीक है बाई चलो एक नंबर तो इसके बाद क्या है यह राइस दिया है आपको खाना नहीं है उसको समझना है ठीक है रेस्ट सबसे राइस का जो आर है वह स्टैंड करता है रेस के लिए अलाव ते विक्टिन टो सीट इन दर्लैक्स पोजीशन ठीक है किसी को इंज्योई राव मतलब क्या हो जाता है पैरवेट ट्विस्ट हो जाया कहला का मनतौ आपन मोच से ने किवा मोच आ जाया ना उसको तेला वजन का मनतौ आपलान पाई जो है मूरगट ने आपन माराटिन बन्तौ ठीक है तेजर जाला तो तुम्हीं काय कर रूँ शकता ठी आइस आइस संद पॉर आइस ता अप्लाइए और आइस पैक टूदे इंज्योट पार्ट जो कुछ भी मतलब 20 हो गया जो पार्टे जिसे पायर हो गया या फिर हात अगया एंकल वेंकल जहां से क्या हो गया था वह ट्वीस्ट हो गया तो उसके उपर क्या करना आपको और स्टेंट पॉर रेस्ट मतलब सबस्टार उसको रेस्ट पोजिशन में लेकर जाना है ठीक उसके बाद जो कुछ भी इंजोड पार्ट होगा तो उसको क्या करना आइस लगाना है उसके बाद आपको क्या करना है उसको कंप्रेशन धीरे धीरे जेंटली एक दम स्मूथली आपनो बिल्कुल हलके हातों से क्या करना है मसाज करना है और उसके बाद इलिवेट इंज़र पार्ट शुट बी केप्ट इनस रेस रेस और इलिवेटेट पोजिशन जैसे पहे टूट गया तो क समझ लो कोई आपको विक्टिम दिख गया आपको पेशन दिख गया तो आप उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले लेके जा सकता हो अगर समर्ण रोड के साइड में कुछ तो भी क्या हुआ है एक्सिदेंट हो गाया तो उस चोटे बच्चे को इस तरह से उठागर आप जूसे जगा पर ले जा सकते उसको कहते हैं क्रेडल में तर ट्राइडल में तर ओके त्यान अंतर का है कैरिंग फिगी है कि अगर कोई बंदा जू रहेंrals हो गया तो उसको क्या करो गया आप जो सब्सकोड़ ऑर ऐसे नाीय जो वे शूद्ध है उसको आप क्या कर सकते हो आपको पीट के उपर ऐसे डालना है उसको भीठाथाना है एक हाथ जो है आपको ऐसे पीछे होनगा उसके ठीक करना है मेरा राइट शोल्डर आपके आपके कंदे डालना है ठीक है मेरा जो यह राइट हैंड है आपको मेरे कंदे डालना है अब इसके वज़े से क्या होगा मैं जब चलूंगा तो मेरा जो प्रेशर बॉड़ी का जो राइट पर पर जाने वाला था वो क्या आप कहा पर आ यहां से ट्विस्ट हो गया तो इसका जो फ्रेंड इसने क्या किया इसको जो है राइट साइड पे इसका यह राइट पॉर्शन अपने कंदे पे ले लिया इसके वज़े से क्या हो गया इसका जो बॉडी का प्रेशर यहां पर आने वाला था वो कहा पर चला गया इसके कंदे तो अगर उसको थोड़ा से शौट डिस्टंस के लिए यहां से मतलब में रोड से यहां पर लाना है तो आप क्या कर सकते हो शौट डिस्टंस के लिए तो उसको सीधा इसे पूल कर सकते हो देखो इस तरह से उसको घसिटते हुए थोड़ा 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 धीरे धीरे धी दिया ठीक है मतलब से जगह से उस जो जहाँ पर एक्सेडन हुआ तो वह उस अंसेब जगह से उसको उठाकर से जगह पर लेकर पुलिंग और लिफ्टिंग में तर आप तो पता है आपने बहुत बार किया होगा यह सारी चीज़ ठीक है उसके बाद देखो कैरिंग ओन फोर ह आप के दोस्का और मेरा हाथ ऐसा ठीक है हो जाएगी इस तरह से देखो यहां पर क्योंड़ इंचोर्यड़ूर्य एक कमर के नीचे अगर कहा पर यहां पर इंजोरी हुई है समर्लों इस रिजर में इंजोरी हुई तो इस तरह से आप चेर बनाकर उसको क्या घर से बीटा कर लेके जा सकते हैं तुम्हाला माई तुम्हें खेड़ लाए गनपती गनपती ताला भक्त तुम्हें आता जरे का दीजर घटना घ्ली तैजा मध्या कसे दो एसे आपकहा पकड़ाओं आपके दोस्ट का हाथ काइसा होगा इस तरह से उसका हात होगा और आपका हाथ कैसे इस तरह से मतलब यह क्या हुआ चैर वाली प करते हैं यूज कि सब्सक्राइब रहा थे अपने कंदेप अरत रहाए से चलप एहाँ पर क्या हो रहा है कि हैंड को यूजने कर पा रहा है तब आप उसको क्या करो कर हो किए उपर ये नीचे इस तरह चैर बना तो भी तरह करें लाने कर लगार जोलोय बस यही तो सची बएसिक टेखनीक है यार बाकी कुछ नहीं करना ठीक है उसके बास ट्रीचर तो पता आपको अगर कोई इंसान उसका पीट वीट सब तूट गई है राडवाड उसका पीछे का पीट वीट सब तूट गई तो आपको क्या करना होगा इस तरह से उसको लिटा देना और भाई लेके चल लो ठीक है इन एमरेजंसी इफ का कन्वेंशनल स्टेचर इस नॉट अवालेबल देन अटेंपरी स्टेचर क बना सकते और उसको आप लेकर जा सकते हैं बस इहीं सारी चीजेस हिसे साथ कोई दिक्क्त नेटिया बहुत डिवाला था ठीक है तो आयको आपका जो यह इन वार्मेंट मैनेजमेंट चाप्टर जो बहुत प्रैक्टीकल व्न आ रहा नहां काल फेंदेंपरी का वह दखनी kita